दोस्तों आज के video का टॉपिक कि Voltage क्या होता है और Current क्या होता है और इन दोनों के बीच में अंतर क्या होता है। तो दोस्तों आज इस video के अंदर आपका सारा डाउट Voltage और Current को लेकर मैं सारा क्लियर कर दूंगा। तो Voltage को हम और भी कई नामों से जानते हैं। आप कभी भी कंफ्यूज हो जाते हैं, जैसे हम कभी-कभी कहीं-कहीं पे Voltage को क्या बोलते हैं दोस्तों, टेंशन बोल देते हैं, यानी इलेक्ट्रिक टेंशन। इसके अलावा दोस्तों Voltage को कहीं कहीं पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस भी बोला जाता है, तो वो भी Voltage ही है। तो दोस्तों आखिर Voltage क्या होता है मैं आपको ये समझाता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले चीज़ आपको एक बात मैं ये बताऊँ, जैसे आपको पता है कि हमारे जो Voltage और Current जो होता है ये हमारा पावर स्टेशन में बनता है। पावर स्टेशन का मतलब ऐसी जगह जहाँ पे हमारा पावर बन रही है, यानी हमारी बिजली बन रही है। तो दोस्तों जहाँ पे बिजली बनती है वहाँ पे क्या बनता है, Voltage बनता है, Current बनता है। तो वहाँ पे दोस्तों हमारा बनता है Voltage, ठीक है। अब वहाँ पे ओनली फॉर Voltage बनता है, वहाँ पे Current नहीं बनता। Current हमारा कहाँ बनता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहली चीज़ आपको एक बात क्लियर कर दूं मैं बहुत अच्छे से, जैसे आपने कभी बैटरी देखी होगी, जैसे ये हमारी एक बैटरी है, ठीक है। तो इस बैटरी पे हमारे दो टर्मिनल होता है, एक होता है दोस्तों पॉजिटिव और एक होता है नेगेटिव। अब दोस्तों जहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव की बात आ जाती है ना, ये हमारी सप्लाई हो जाती है डीसी सप्लाई, ठीक है, डीसी सप्लाई। बट आपको पता है डीसी सप्लाई में Voltage और Current तो होता है। आपने जो बैटरी देखी है वो बारह volt की है, उसका भी कुछ Current होता है। डीसी में दोस्तों हमारा phase neutral नहीं होता, उस phase neutral की जगह हमारा होता है पॉजिटिव और नेगेटिव। तो दोस्तों हम मानते हैं जैसे हमारी एक बैटरी है जो डेढ़ सौ ए एच की है और वो फुल चार्ज है। अब वो फुल चार्ज होने के बाद में दोस्तों क्या बिहेव करेगी, वो बिहेव करेगी जब भी हम इसको load पे कनेक्ट कराएंगे तो दोस्तों इसमें Current तो पहले ही इकट्ठा है, पर इसके अंदर दोस्तों हम क्या Voltage फुल कर देते हैं। जैसे ही Voltage में चार्ज इकट्ठा हो जाता है और Voltage का चार्ज इकट्ठा होने के बाद जो हमारा जो Current होता है, Current का काम क्या होता है, Current जो नेगेटिव होता है ना, ये नेगेटिव साइड और ये पॉजिटिव साइड, इस नेगेटिव साइड से पॉजिटिव साइड हमारा Current फ्लो करता है, ठीक है। और वो Current जो फ्लो कराता है वो होता है दोस्तों हमारा Voltage. अभी आप बिल्कुल सारी चीजें इसको क्लियर समझ जाओगे। जैसे आप ये मानिए एक हमारी पानी की टंकी है, ठीक है, ये ऊपर एक पानी की टंकी रखी हुई है और एक नीचे पानी की टंकी रखी हुई है। अब यहाँ पे मैंने एक नल लगा रखा है, ठीक है, ये नल ओपन है, ठीक है, ये पानी की टंकी यहाँ पे पानी भरा हुआ है। तो अभी क्या होगा दोस्तों, हमारा पानी नीचे कंटिन्यू गिरता रहेगा। कब तक गिरता रहेगा, जब तक हमारा ये ऊपर से वो ऊपर से हमारा जो पानी भरा हुआ है इस पानी का प्रेशर लगता रहेगा, और जैसे ही प्रेशर खत्म हो जाएगा हमारा पानी गिरना बंद हो जाएगा। इसी तरह दोस्तों हमारा जो Current होता है वो Current हमारा नेगेटिव से पॉजिटिव की टाइप कंटिन्यू चलता रहता है जब तक उसको Voltage मिलता रहता है। यानी Voltage क्या करता है दोस्तों, Current को धक्का लगाने का काम करता है। तो दोस्तों अब बात करें कि आखिर Voltage आखिर में है क्या। तो दोस्तों अगर कोई आपसे इंटरव्यू में पूछता है कि आखिर Voltage क्या है, तो आप सिंपल सा उसको ये बोल सकते हो, Voltage का काम सिर्फ इतना सा होता है, हमारा जो Current है उस Current को एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने का काम करता है। Voltage एक तरह का प्रेशर है। जैसे हमारा ये पानी की मोटर पड़ी है और ये पानी की मोटर यहाँ पे एक पीछे नीचे एक पानी का टैंक पड़ा है, तो ये पानी, ये पानी एक तरह का Current है और हमको इसको यहाँ पे पहुंचाना है। तो अब ये पानी इस, इस टंक, इस मोटर के थ्रू हम पहुंचाएंगे तो ये मोटर हमारा क्या करेगी, इसको प्रेशर देगी, जो कि पानी यहाँ से यहाँ तक पहुंच जाएगा। तो मोटर क्या कर रही है, प्रेशर दे रही है। तो इसी तरह दोस्तों Voltage होता है, यहाँ का Current उठा के हमारा Current यहाँ पे भेजेगा।
तो दोस्तों सिंपल सी बात है कि हमारा Voltage का काम सिर्फ इतना सा होता है हमारे Current को धक्का लगाने का। दोस्तों आपको एक चीज़ मैं ये बताऊं कि आखिर हमारे लिए Voltage इंपॉर्टेंट है या फिर Current इंपॉर्टेंट है। आपको ये भी अगर आप, आपके मन में कंफ्यूजन है कि Voltage ज़्यादा जरूरी है या Current ज़्यादा जरूरी है, तो आपको एक चीज़ बताऊं कि हमको जो इलेक्ट्रिकल शॉक लगता है, हमारी जो हमारी जो बॉडी है, इस बॉडी को इलेक्ट्रिकल शॉक लगता है, वो हमारे बॉडी को electrical shock only for current से ही लगता है। पर दोस्तों Current, ये Current तब तक हमारे वायर, जैसे ये वायर है, इस वायर में Current तब तक फ्लो नहीं हो सकती जब तक हमारा इसके अंदर Voltage का प्रेशर नहीं है। जब Voltage का प्रेशर होगा तभी इसके अंदर से Current फ्लो होगी और तभी हमको शॉक लगेगा। और कोई भी उपकरण चलता है, जैसे हमारी एक मोटर है, तो ये मोटर किससे चलेगी, हमारा इसके अंदर जब तक Current नहीं आएगा। हम बोलते हैं ना दोस्तों बिजली नहीं आ रही, तो वो बिल्कुल सही बोलते हैं, बिजली मतलब हमारा Current नहीं आ रहा, और Current तभी आएगा जब हमारे Voltage आएंगे। जैसे दोस्तों अगर मानते हैं कि पावर स्टेशन का पूरा पावर आपके हाथ में है, ठीक है, आप जब चाहो उसको बंद कर सकते हो, आप जब चाहो उसको चालू कर सकते हो। तो पावर स्टेशन आपने बंद कर दिया, पावर स्टेशन जैसे ही बंद करेगा ये पावर स्टेशन क्या करेगा, Voltage बनाना बिल्कुल बंद कर देगा। तो Voltage बनाना बंद कर देगा तो जहां पे Current कहीं पे भी जो इलेक्ट्रिकल चार्ज इकट्ठा है वो वहीं के वहीं रुक जाएंगे, हमारे कुछ भी उपकरण नहीं चलेंगे, क्योंकि दोस्तों Voltage बिल्कुल तरीके से बंद हो गया, यानी हमारे Current को आगे धक्का लगाने वाला बिल्कुल तरीके से बंद हो चुका है। तो Current की बात करते हैं, आखिर Current क्या होता है। तो दोस्तों Current एक सिंपल सी बात है, मैं इसकी डेफिनेशन लिख देता हूँ, उससे आप बिल्कुल क्लियर समझ जाओगे। Current समझने के लिए मैंने यहाँ पे एक डेफिनेशन लिखी है, इससे आप Current बिल्कुल अच्छे से समझ जाओगे। दोस्तों Current क्या होता है, अगर आपसे कोई इंटरव्यू में भी क्वेश्चन पूछता है, अगर आपसे इंग्लिश में पूछता है तो आप ये डेफिनेशन पढ़ लीजिएगा, आप ये बता सकते हैं। अगर आपसे कोई हिंदी में पूछता है तो मैं जो बताऊं आप वो फॉलो कर सकते हो। दोस्तों Current एक सिंपल सी चीज़ है। Current के अंदर दोस्तों हमारा जो इलेक्ट्रिकल Current क्या होता है, वो Current होता है दोस्तों हमारे जैसे ये वायर है, इस वायर के यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल चार्ज इकट्ठा है उस इलेक्ट्रिकल चार्ज को फ्लो करना, यानी हमारी जो वायर है इस वायर में से कितने इलेक्ट्रिकल चार्ज फ्लो हो रहा है वो होता है दोस्तों Current. आपने देखा होगा कि Current हम नापते हैं, वो नापते हैं हम सीटी से। आपने क्लैम्प मीटर कभी इंडस्ट्री में लगाया होगा तो वो क्लैम्प मीटर हम कभी वायर पे लगाते हैं और हमारा वायर से उस वायर में कितना Current फ्लो हो रहा है वो हमको पता चल जाता है। तो दोस्तों इस वायर के अंदर से हमारा इधर से, जैसे ये वायर है, इस वायर में जैसे मैंने क्लैम्प मीटर यहाँ लगाया तो इस जगह से हमारा यहाँ से यहाँ पे कितना Current, कितना इलेक्ट्रिकल चार्ज फ्लो हो रहा है वो दोस्तों कहलाता है Current. अब इलेक्ट्रिकल चार्ज मैंने आपको बताया ना, तभी फ्लो होगा जब हमारा इसमें Voltage होगा। तो दोस्तों अब आपको Voltage और Current के अंतर को पता चल गया होगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं, जैसे मैंने भी आपको बताया कि फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिकल चार्ज हमारा Current कहलाता है और Current ऑलवेज फ्लो करता है नेगेटिव टू पॉजिटिव साइड। जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि एग्जांपल के तरीके से कि हमारी एक बैटरी है जिसके अंदर एक पॉजिटिव टर्मिनल और एक नेगेटिव टर्मिनल है, और जब इसके अंदर Voltage, जब इसके अंदर हमारे Voltage चार्ज इकट्ठे हो जाएंगे तो हमारा क्या होगा दोस्तों, जो Current होगा वो नेगेटिव से पॉजिटिव की साइड जाने की कोशिश करता है, ठीक है। तो हमारा जो Current होता है हमेशा ऑलवेज मूव करता है, हमेशा Current फ्लो करता है, वो करता है दोस्तों नेगेटिव साइड से पॉजिटिव साइड की तरफ। अब दोस्तों नीचे एक और चीज़ है कि Current की एसआई unit, यानी Current को हम बोलते किसमें है, वो बोलते हैं दोस्तों हम ampere में। मतलब हम Current को किसमें नापते हैं, आप, आप कभी भी क्लैम्प मीटर से Current नापते हैं तो वो किसमें नापते हैं, आप बोलते हैं ना कि इसमें से इतना ampere Current फ्लो कर रहा है, तो वह ampere में नापते हैं और इसको शो करते हैं ए से। तो दोस्तों इस वीडियो खत्म करने से पहले आपके मन में एक और मैं डाउट क्लियर करूँ कि आखिर पावर क्या होता है। पावर का मतलब दोस्तों आपने सुना होगा ना watt, आखिर ये watt क्या होता है? बहुत ही सिंपल चीज़ है, watt के अंदर हमारा जितने भी ampere है वो ampere उसके अंदर मल्टीप्लाई कर दोगे आप Voltage को, यानी कितना भी Voltage फ्लो करा है उस Voltage को मल्टीप्लाई कर दोगे आपस में तो हमारा आ जाएगा watt. जैसे कि हमारी एक मोटर है, अब ये मोटर मेरी कितने watt की वो मेरे को कैसे पता चलेगा? सिंपल सी बात है, मेरी मोटर कितना Current ले रही है। जैसे मैं मानता हूँ मेरी मोटर एक ampere ले रही है, ठीक है, एक ampere Current ले रही है, मेरी मोटर एक ampere Current ले रही है और इसके जो Voltage है वो Voltage 220 है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद कितना आया 220, तो हो जाएगा दोस्तों मेरी मोटर 220 watt की। इसी तरह दोस्तों पर एक बात आपको ध्यान रखनी, कभी भी अगर थ्री phase की बात होगी तो थ्री phase के लिए आपको जो Voltage है इस Voltage के साथ में रूट थ्री को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये होता है रूट थ्री के मतलब 1.732, मतलब आपको ampere into voltage into one point seven three two को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों watt में। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपकी छोटे से वीडियो के अंदर कुछ डाउट क्लियर हुए होंगे। और दोस्तों अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताइएगा। अगर आपको कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा हुआ है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियोस अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।